कि यह बैट का बाहरी किनारा लगा थाटमेन बाउंटरी की तरफ चारन इतने हल्क के आतों से गेला है कि हल्क के आतों से और बहुत बढ़िया प्लेस किया दबाओं में दिखाई देने लगी और उठाकर मारा है ऑफसाइड में एक्स्ट्रक कवर के ऊपर से चारन यह क्या श किस तरफ यह सिर्क इतना इस तरफ बले के पीचियों पीच से लगी टाइमिंग को दिखाना शरीर का संतुलन कितना फूर्शूरत और इस बार ऑफसाइड में तुंदरता के साथ पॉइंट बाउंडरी के तारफ चारन कि यहां जैसुलिया के सामने कर्मों का इस्तेमाल किया है और चौका मिला है नमन ओजा का पांचमा चौका फाइनल में सीदे बाले से खेला है लॉंग उनका फिल्डर है जरूर क्या दोसरी रंड के लिए लोटेंगे जी हां जुरूरत नहीं है इस बाद बहुत ही पढ़िया शौर का इसमाल नमन हो जाका जादा लेक्स्पिन कराने की कोशिश करेंगे जीवन मेंडेस को बहुत विसरले का चांस इसके सीदी सीदी बोलिंग करेंगे और लिजिए चौका और लीजिए 66 की पार्टनर्शिप हो चुकी है जो दो जटके लगे थे उसके बाद भारतीय टीम उबली है नमन हो जाने लगातार दो मैचिस में पचास का अंकड़ा पार किया है पहले आस्ट्रेलिया के खिलाफ सेमी फाइनल में और अब यहां श्री का मौका था जो चूप गए विकेट कीपर पूरी तरह भी दोगें बाउंडरी लाइन के बार गए बहुत बड़ा मौका चूप के श्रीलंका के फील्डर वो एक टुपा खाके चौपा बिल जाएगा और यह आखरी बग पर कट किया थर्ड मैं बाउंडरी की तरफ चारण और इस बार ड्राइब के ऑफसाइड में एक्स्टेकाबर बाउंडरी की तरफ चारण वो शॉट है चौपा बिल जाएगा बढ़िया शॉट है क्या बहुत है प्लेस्मेंट देखिए टाइमिंग देखिए तेरवा चौपा नमन हो जागा यह चौपा मिलेगा दोनों खिलाडी खेरिये के अंदर है विकेट के पीछे क्या पाथ है क्या पाथ है नमनो जा चपके के साथ सेंचुरी पूरी अभिवादन आपका है अब इस शटक को नहां लेके जाने क्या थाइम किया है बिल्कुल पाट के बीचो बीच अब वह सबीड़ाओं के खड़े होगे विए रच्टा कुरे मेदान पर अगर अगर पूरे स्टेडियम में देखे तो लोग खड़े होगे इस चरह की इस प्रिए रच्टे नपे फाइनल में 100 नानक नीवा जे चले लगे ना कत्तिवाओ चके के साथ सेंचुरी पूरी की और चौके के साथ उसको मद्बूत किया है